नमस्कार दोस्तों टीएचके टेक में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं kotak mahindra बैंक का RTGS या neft form कैसे भरा जाता है। जैसा कि आप दोस्तों देख रहे हो, ये मेरे पास फील्ड फॉर्म है, इसे मैं स्टेप बाय स्टेप आपको एक्सप्लेन करूंगा। सबसे पहले दोस्तों हमें यहाँ पे टिक करना पड़ा, पड़ेगा कि हमें RTGS करना है या neft करना है। मैं आपको बता देता हूँ, दो लाख या उससे अधिक राशि का RTGS होगा। अगर राशि दो लाख से नीचे है तो उसका neft करेंगे। तो मैं यहाँ पे neft पे टिक कर दे रहा हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे डेट डाल देनी पड़ेगी, जिस दिन आप neft या RTGS के लिए अप्लाई कर रहे हो वो डेट यहाँ पे डाल देंगे। यहाँ पे आपकी ब्रांच आएगी, जो भी kotak mahindra बैंक की आपकी ब्रांच है वो यहाँ पे लिख दीजिएगा। अब आगे चलते हैं, please debit my account number, यानी यहाँ पे आपका जो kotak mahindra बैंक का अकाउंट नंबर है ना वो यहाँ पे आएगा। वाइट चेक, दोस्तों इसमें एक चेक लगेगा, your self account neft का एक चेक लगेगा, क्योंकि चेक के द्वारा ही neft या RTGS बैंक वाले करते हैं। तो यहाँ पे जो भी चेक नंबर होगा वो यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा। And remit through NEFT RTGS, यानी neft पे टिक कर देंगे यहाँ पे। और सम ऑफ फोर्टी थाउजेंड, आपको जितने का भी neft करना है वो अमाउंट यहाँ पे डाल देंगे। रुपीज इन वर्ड, वर्ड्स में ये अमाउंट यहाँ पे मेंशन कर देंगे। आगे चलते हैं, पर्पस कोड, तो ये डालने की आपको ज़रूरत है नहीं है। मैंडेटरी फॉर RTGS ट्रांजैक्शन, यानी ये कह रहा है कि RTGS कर रहे हो तो डालना है, नहीं तो यहाँ पे वैसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं या आप यहाँ पे फंड ट्रांसफर लिख देंगे। आगे आते हैं दोस्तों, beneficiary detail, beneficiary account type, current account है, सेविंग अकाउंट है, एनआरई अकाउंट है, ओडी अकाउंट है। तो यहाँ पे हम अभी सेविंग से कर रहे हैं तो यहाँ पे सेविंग पे टिक कर देंगे। फुल नेम ऑफ बेनिफिशियरी, यानी जिसके खाते में हम पैसा भेज रहे हैं उसका नाम क्या है, अकाउंट में जो भी नाम होगा वो यहाँ पे मेंशन कर देंगे। बेनिफिशियरी अकाउंट नंबर, यानी जिस खाते में हमें पैसा भेजना है वो यहाँ पे डाल देंगे। कंफर्म बेनिफिशियरी अकाउंट नंबर दोबारा लिख देंगे। आईएफएससी कोड, उस बैंक का आईएफएससी कोड यहाँ पे दोस्तों डाल देंगे। बैंक का नाम, जो भी बैंक है उसका नाम यहाँ पे आ जाएगा। ब्रांच, जहां पैसा आप भेजना चाह रहे हो उसकी ब्रांच क्या है, यहाँ पे ब्रांच नेम आ जाएगा। अब आगे दोस्तों है बेनिफिशियरी एलईआई नंबर, ये यहाँ डालने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे साफ साफ लिख रखा है mandatory only if the amount is fifty crore and above, तो ये यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे एक कंडीशन है, I B hereby confirm that I B have read and understood the terms and condition mention over leave. तो ये कहना चाह रहा है कि मैंने सारी टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ ली हैं और यहाँ पे अपने खाते में जो भी आपके साइन है वो यहाँ पे कर देंगे और अपना नाम यहाँ पे दोस्तों डाल देंगे। आगे यहाँ पे कुछ नहीं करना है, ये टर्म्स एंड कंडीशन आप पढ़ लीजिएगा। और एक और है, आपके खाते से दोस्तों जो भी बैंक चार्जेस होंगे वो डेबिट हो जाएंगे। जो भी चालीस हजार रुपये ट्रांसफर करने में बैंक चार्जेस लगेंगे वो डेबिट हो जाएंगे। इसके बाद ये कस्टमर एक्नॉलेजमेंट है, ये बैंक वाले यहाँ पे ब्रांच डाल देंगे, डेट डाल देंगे, अमाउंट डाल देंगे, चेक नंबर डाल देंगे और जिस खाते में आप पैसा भेज रहे हो वो अकाउंट नंबर और उसकी बैंक नेम डाल के यहाँ पे अपनी एक स्टैम्प मार के साइन करके ये एक्नॉलेजमेंट कॉपी आपको फाड़ के दे देंगे। दोस्तों बैंक वालों से थोड़ा वेट करके यहाँ पे यूटीआर नंबर भी ले लेना ताकि आप ट्रांजैक्शन आसानी से ट्रैक कर सको। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।